आप सबको मेरा नमस्ते। आ, मैं अभी आपको विटामिन सी के बारे में बताऊंगी। विटामिन सी प्रकार आ, एक का पोषण तत्व है, बहुत इम्पोर्टेंट है अगेन, क्योंकि विटामिन सी का फ़ायदा ये है कि अगर आपने लो वाला खाना खाया, ठीक है, अनीमिया अनीमिया के लिए अगर आपने लो ज़्यादा खाना जो जिसमें लो होता है, तो लो शोषण करने के लिए आपको विटामिन सी का होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो आपको मालूम है, जैसे मैंने आपको डेटा में दिखाया कि हमारे भारत में पाँच साल के अंदर के जो बच्चे हैं उसमें साठ से पाँच पैंसठ टक्का बच्चे जो है वो अनीमिया है, ठीक है। तो आपको वो अनीमिया निकालने के लिए आपको वो विटामिन सी वाला खाना जो है वो बच्चे के खाने में होना ही चाहिए, क्योंकि बच्चे के खाने में अगर जो लो वाला खाना है उसके साथ अगर विटामिन सी भी गया खाने के माध्यम से, तो वो बच्चे का जो अनीमिया है वो कम हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा, विटामिन सी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक तो चमड़ी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी जो you know झुर्रियाँ ना पड़े उसके लिए विटामिन सी बहुत ही ज़रूरी है। बहुत सारे अलग अलग फ़ायदे हैं, तो प्लीज़ आप बहुत ध्यान से ये हमारे ट्यूटोरियल देखिए। मैं आपको तीन ट्यूटोरियल दिखाने वाली हूँ। एक तो है विटामिन सी का महत्व, दूसरा है कच्ची जो व्यंजन है, कच्चे मतलब you know raw recipes, उसको बोलते हैं कच्चे व्यंजन, रॉ रेसिपीज़। तो विटामिन सी के एक ऐसे कच्चे कौन से व्यंजन है, क्यों कच्चे? क्योंकि जैसे आप कुछ पकाते हैं तो विटामिन सी उसमें से निकल जाता है, ठीक है। तो आपको वो ज़रा ध्यान में रखना है कि वो कच्चे अगर ज़्यादा खाएंगे तो आपको विटामिन सी उसमें ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। और दूसरा जो है, अगर आप कोई भी खाने में अगर नींबू डाल देंगे तो नींबू में आपको बहुत अच्छा विटामिन सी मिलेगा, ठीक है। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, नींबू का पानी आप ले सकते हैं, you know, लेकिन शक्कर नहीं डालना है, सिर्फ नींबू का पानी। लेकिन अगर नींबू आपने कोई भी पदार्थ में डा, डाला तो आपको विटामिन सी उसमें से मिलेगा। लेकिन ध्यान में रहे कि विटामिन सी आपके लो के शोषण के लिए बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। धन्यवाद।
विटामिन सी के महत्व पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम जानेंगे शरीर में विटामिन सी की जरूरत, विटामिन सी खाने के स्रोत, अपने खाने में विटामिन सी की मात्रा बढ़ाने के तरीके। विटामिन सी पानी में घुलने वाला एक विटामिन है। यह शरीर के कई कामों में बहुत जरूरी भूमिका निभाता है। यह कोलेजन को सोखने के लिए जरूरी है, जो सीमेंट की तरह काम करता है।
यह हड्डियों, मांसपेशियों, त्वचा और पूरे शरीर को एक साथ रखता है। हमारे शरीर के ऊतकों जैसे त्वचा, बाल, रक्त वाहिकाओं और हड्डियों में कोलेजन होता है। विटामिन सी मांसपेशियों या हड्डियों की चोट के बाद ठीक होने में मदद करता है। यह घावों को भरने में मदद करता है। त्वचा को तंदुरुस्त बनाए रखने के लिए भी यह जरूरी है। विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी कार्य करता है। एंटीऑक्सीडेंट ऐसे पदार्थ है जो हमारे शरीर को फ्री रेडिकल होने वाले नुकसान से बचाते हैं। फ्री रेडिकल ऐसे पदार्थ है जो शरीर में कुदरती रूप से ही होते हैं। वे नुकसानदायक तभी बनते हैं जब वे ज्यादा हो जाते हैं। प्रदूषण, धूम्रपान, शराब नुकसानदायक रसायन फ्री रेडिकल को बढ़ाते हैं। इससे कैंसर होता है, मधुमेह, हृदय रोग और मोतियाबिंद भी होता है। विटामिन सी शरीर में फ्री रेडिकल्स के बनने के काम को कम करता है। ऐसे हमारी कोशिकाओं को नुकसान से बचाते हैं। विटामिन सी रोगों से लड़ने की शक्ति को भी मजबूत करता है। यह इन्फेक्शन और बीमारियों से बचाने में मदद करता है। उदाहरण के लिए जुकाम, कैंसर और हृदय रोग। विटामिन सी हड्डियों के बनने में मदद करता है। यह कुछ हार्मोन के सोखने में भी मदद करता है। उदाहरण के लिए डोपामिन, एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन। तनाव या डर होने पर ये हार्मोन शरीर को प्रतिक्रिया देने में मदद करते हैं। इसके अलावा विटामिन सी शरीर में नॉन हीम आयरन के सोखने को बढ़ाता है। नॉन हीम आयरन आयरन का एक रूप है जो ज्यादातर पौधे आधारित खाद्य पदार्थों में होता है। उदाहरण के लिए हरे पत्ते वाली सब्जियां, बीज, दाने और फलियां। कम मात्रा में विटामिन सी लेने से आयरन की कमी का खतरा बढ़ सकता है। इस वजह से एनीमिया हो जाता है, जिसको आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया कहते हैं। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी हो सकता है।
स्कर्वी के शुरुआती लक्षण बेचैनी, बुखार और थकान है। बाकी लक्षण है मसूड़ों में सूजन और खून बहना और दांतों का ढीला होना। घावों का ठीक से न भरना, खरोंच और त्वचा पर खून बहना दिखाई देता है। जोड़ों में सूजन और दर्द भी हो सकता है। बाल सूखे और कुंडलित हो जाते हैं। इसकी कमी के अन्य लक्षण सूखी त्वचा, मनोदशा में बदलाव और रोगों से लड़ने की कम शक्ति है। आयरन की कमी से होने वाला एनीमिया विटामिन सी की कमी के कारण भी हो सकता है। आइए अब विटामिन सी लेने की रोज की मात्रा पर दी गई सलाह जानें। 12 महीने तक के शिशुओं के लिए रोज 25 मिलीग्राम की सलाह दी जाती है। एक से 10 वर्ष की शिशुओं के लिए रोज 40 मिलीग्राम की सलाह दी जाती है। किशोरों के लिए रोज 45 से 75 मिलीग्राम की सलाह दी जाती है। वयस्क महिलाओं के लिए यह 75 मिलीग्राम है। उम्र में बड़े पुरुषों के लिए 90 मिलीग्राम की सलाह दी जाती है। गर्भावस्था व स्तनपान के दौरान जरूरतें ज्यादा होती है। गर्भवती महिलाओं को रोज 85 मिलीग्राम विटामिन सी लेना चाहिए। दूध पिलाने वाली माओं को रोज 120 मिलीग्राम लेनी चाहिए। आइए अब मैं आपको विटामिन सी के खाने के स्रोत के बारे में बताती हूँ। निश्चित रूप से फल और सब्जियाँ विटामिन सी के अच्छे स्रोत हैं। फलों में आंवला और अमरूद सबसे अच्छे स्रोत हैं। एक मध्यम आकार का अमरूद लगभग 300 मिलीग्राम विटामिन सी देता है। एक आंवले में लगभग 60 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। अन्य उदाहरण है करौंदा, बेर और कच्चा आम। संतरे, नींबू और मीठे नींबू जैसे फल भी अच्छे स्रोत हैं। एक चम्मच नींबू के रस में लगभग 8 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। एक मध्यम संतरे में लगभग 40 मिलीग्राम होता है। यहाँ तक कि हरी पत्तेदार सब्जियों में भी भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है। उदाहरण के लिए सहजन की पत्तियाँ, राजगिरा के पत्ते, मूली के पत्ते और सरसों के पत्ते। मेथी और अगाथी के पत्ते अन्य उदाहरण हैं। 100 ग्राम कच्ची हरी पत्तेदार सब्जियों में लगभग 60 से 100 मिलीग्राम विटामिन सी होता है।
धनिया और पुदीने की पत्तियों में भी कुछ मात्रा में विटामिन सी होता है। कुछ अन्य सब्जियों में भी कुछ मात्रा में विटामिन सी होता है। उदाहरण के लिए शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, सहजन, करेला, टमाटर और मटर। 100 ग्राम या दो कच्चे टमाटर में 27 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। कुछ ऐसे कारण हैं जो खाने से विटामिन सी की मात्रा को कम करते हैं। यह गर्मी और पानी के प्रति संवेदनशील है। ज़्यादा तापमान पर पकाने पर यह नष्ट हो जाता है या लंबे समय तक धूप में रखने पर। ज़्यादा पानी में पकाने और फिर इस पानी को फेंकने से भी नुकसान होता है। खाना ज़्यादा समय तक फ्रिज में रखने से विटामिन सी की मात्रा कम हो जाती है। इसलिए विटामिन सी से भरपूर कई खाने की चीज़ों को कच्चा खाना सबसे अच्छा होता है। इस तरह आपको इससे विटामिन सी की ज़्यादा मात्रा मिलेगी। यदि वे पके हुए हैं तो उन्हें कम आंच पर कम समय के लिए पकाया जाना चाहिए। सब्जियों को उबालने के बजाय भाप में पकाएँ या भून ले। भाप लेने पर विटामिन सी सबसे कम मात्रा में नष्ट होता है। खाने को बार-बार गर्म न करें। कम से कम या बिना पानी में पकाएँ। खाने को लंबे समय तक ना संभालें और न ही फ्रिज में रखें। आइए जानें विटामिन सी के अपने रोज के खाने में बढ़ाने के कुछ तरीके। ताज़े फल और सब्जियाँ खाएँ। कच्चे फल लें क्योंकि उनमें विटामिन सी अधिक होता है। हर एक भोजन के साथ विटामिन सी से भरपूर खाने का स्रोत लेने की कोशिश करें। अपने खाने के साथ आप पुदीना, करी पत्ता या धनिया चटनी ले सकते हैं। अपने खाने पर नींबू का रस छिड़का सकते हैं। खाना पकाने के बाद अपने खाने को धनिया पत्ती या पुदीने के पत्तियों से सजाएँ। आप अपने खाने में विटामिन सी की मात्रा को अंकुरित करके भी बढ़ा सकते हैं। जितना हो सके अपने खाने में अंकुरित दालों को ले। ये सभी तरीके यह पक्का करेंगे कि हमें अपने खाने से भरपूर विटामिन सी मिले। हमारी तंदुरुस्ती के लिए भरपूर विटामिन सी लेना जरूरी है। अब यह ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। यह ट्यूटोरियल बेला टोनी द्वारा अनुवादित है। आईआईटी बॉम्बे से मैं स्नेहांकिता आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
विटामिन सी से भरपूर पके हुए खाने बनाने के तरीकों पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे खाने में से विटामिन सी को ना गंवाने के उपाय। विटामिन सी से भरपूर कुछ पके हुए खाने बनाने के तरीके। हम पहले जानेंगे कि विटामिन सी क्या है और शरीर में इसकी भूमिका क्या है। विटामिन सी पानी में घुलने वाला एक ज़रूरी विटामिन है। यह शरीर में अलग-अलग कामों के लिए ज़रूरी है, जैसे कि जख्म भरना और स्वस्थ त्वचा बनाए रखना। यह इन्फेक्शन से लड़ने में भी मदद करता है और बाकी की बीमारियों से भी। इसके अलावा विटामिन सी शरीर में आयरन के सोखे जाने को बढ़ाता है। इसीलिए हमारे हर रोज के खाने में विटामिन सी से भरपूर चीज़ों का पर्याप्त रूप से सेवन करना ज़रूरी है। आंवला, अमरूद, खट्टे फल विटामिन सी के अच्छे स्रोत हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां और अन्य सब्जियां भी अच्छे स्रोत हैं। अब मैं आपको खाने में से विटामिन सी को गंवाने से बचने के उपाय बताऊंगी। ये ध्यान रहे कि विटामिन सी ताप और पानी के प्रति संवेदनशील है। तेज ताप पर पकाने से खाने में से कुछ मात्रा में से विटामिन सी बर्बाद हो जाती है। ज़्यादा पानी में पकाने और उस पानी को फेंकने से भी नुकसान होता है। इसीलिए विटामिन सी से भरपूर खाना पकाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। खाना ज़्यादा देर तक ना पकाएं, कम से कम पानी में पकाएं। पकाने के बाद पानी ना फेंकें। खाने को बार-बार गर्म ना करें। सब्जियों को उबालने की बजाय भाप में पकाएं या भूनें, और अगर उबालना ज़रूरी है तो बचे हुए पानी का इस्तेमाल किसी दूसरी तैयारी के लिए करें, इसे फेंकें नहीं। आप इस पानी को आटा गूंदने के लिए ले सकते हैं। इसे करी या सूप में भी मिला सकते हैं। अब कुछ विटामिन सी से भरपूर खानों की तैयारी देखते हैं। पहला सीखेंगे स्टर फ्राई अमरूद। इसके लिए आपको चाहिए 150 ग्राम या थोड़ा कम पका हुआ अमरूद, आधा नींबू, आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, दो से तीन कड़ी पत्ते, एक चम्मच तेल या घी, नमक स्वाद अनुसार। तरीका, अमरूद को धोकर छोटे टुकड़े करें। एक बर्तन में तेल गरम करें, जीरा और कड़ी पत्ता डालें। जब यह चटकने लगे तो इसमें कटे हुए अमरूद के टुकड़े डाल दें। लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक डालें। सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिलाएँ और कम आंच पर दो से तीन मिनट तक भूनें। आंच बंद कर दें और थोड़ा नींबू का रस निचोड़ें। स्टर फ्राई अमरूद तैयार है। इसके एक कटोरी में लगभग 300 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। अगला सीखेंगे सहजन की करी। इसके लिए आपको चाहिए 75 ग्राम या दो सहजन, दो टमाटर, आधा प्याज, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चौथाई चम्मच जीरा। जो मसाले चाहिए वे हैं एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। आपको दो चम्मच तेल या घी की ज़रूरत होगी और नमक स्वाद अनुसार लें। तरीका, सहजन को अच्छे से धो लें, इसे टुकड़ों में काट लें, छिलका हटा दें। सहजन को बर्तन में भाप लगवाएँ। यदि ऐसा बर्तन नहीं है तो खाना पकाने के बर्तन में एक चौथाई भाग पानी भर लें। उसमें एक स्टैंड रखें और सहजन को प्लेट में डालकर स्टैंड पर रख दें। बर्तन को ढककर मध्यम आंच पर 10 मिनट के लिए भाप दिलाएँ। इस बीच प्याज टमाटर को मिक्सी में पीसकर पेस्ट बना लें। एक बर्तन में तेल गरम करें, उसमें जीरा और अदरक लहसुन का पेस्ट डालें। जब यह चटकने लगे तो उसमें प्याज टमाटर का पेस्ट डालकर अच्छी तरह से मिलाएँ। फिर लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक डालें। इसे तीन से पाँच मिनट तक पकाएँ। इसके बाद भाप लगाए हुए सहजन के टुकड़े डालें। एक चौथाई कप पानी डालें और बर्तन ढक दें।
कम आंच पर दो मिनट तक पकाएं। सहजन की करी तैयार है। इसकी एक कटोरी में लगभग 140 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। तीसरा सीखेंगे चौलाई के पत्ते की करी। इसे बनाने के लिए ज़रूरी सामान है 60 ग्राम या एक गुच्छा लाल चौलाई के पत्तों का, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ आंवला, आधा कप भुना हुआ बेसन, एक छोटा प्याज, दो छोटे टमाटर। बाकी के ज़रूरी सामान हैं आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक हरी मिर्च, एक चौथाई कप धनिया पत्ती। ज़रूरी मसाले हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और एक बड़ा चम्मच घी या तेल। तरीका, चौलाई के पत्तों को अच्छे से धोकर काट लें। कटे हुए चौलाई के पत्तों को कटोरे में रखें। नमक, लाल मिर्च, कटी हुई हरी मिर्च और कद्दूकस किया हुआ आंवला डालें। फिर अदरक लहसुन का पेस्ट और भुना हुआ बेसन डालें। सब अच्छी तरह मिला लें। यदि ज़रूरी हो तो आप इस मिश्रण में एक से दो बड़े चम्मच पानी मिला सकते हैं। इस मिश्रण के लंबे रोल बना लें। रोल को आंच पर 10 से 15 मिनट तक भाप लगवाएं। भाप लगाने का तरीका इस ट्यूटोरियल में पहले समझाया गया है। भाप लगवाने के बाद रोल को अलग रख दें और ठंडा होने दें। रोल को मध्यम टुकड़ों में काट लें। इस बीच टमाटर को मिक्सी में पीसकर प्यूरी बना लें। इसके बाद एक बर्तन में तेल या घी गरम करें। कटा प्याज डालकर भूनें। हल्दी, मिर्च और धनिया पाउडर डालें। अच्छी तरह मिलाएं और फिर टमाटर का प्यूरी डालें। इसे कम आंच पर तीन से पाँच मिनट तक पकने दें। चौलाई के पत्तों के रोल के टुकड़े डालें और अच्छी तरह मिलाएं। ढक्कन लगाकर एक से दो मिनट तक पकने दें और आंच बंद कर दें। धुले और कटे हरी धनिया के पत्तों से सजाएं। इसकी एक कटोरी में लगभग अट्ठानवे मिलीग्राम विटामिन सी होता है। आखिरी सीखेंगे कच्चे आम और चने की दाल की चटनी।
इसे बनाने के लिए चाहिए तीन बड़े चम्मच चने की दाल, आधा या साठ ग्राम कच्चा आम, आधा टमाटर, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ आंवला, एक हरी मिर्च, एक चौथाई कप या एक मुट्ठी हरा धनिया, एक चौथाई चम्मच सरसों के बीज, नमक स्वाद अनुसार, एक बड़ा चम्मच तेल या घी की ज़रूरत होगी। तरीका, चने की दाल धोकर चार से छः घंटों के लिए पानी में भिगो दें। फिर इसे मिक्सी में हरी मिर्च के साथ दरदरा पीस लें। इसके बाद बर्तन में तेल या घी गरम करें और सरसों डालें। जब वह चटकने लगे तो इसमें पहले बनाया हुआ दरदरा पेस्ट डालें। इसे अच्छे से मिलाएँ और मध्यम आंच पर दो से तीन मिनट पकाएँ। फिर आंच बंद करें और एक कटोरे में निकाल लें। इसमें कद्दूकस किया हुआ आंवला और कच्चा आम डालें। फिर कटे हुए टमाटर और धुले और कटे हुए हरी धनिया के पत्ते डालें। इसे आप अपने खाने के साथ ले सकते हैं। इसके दो बड़े चम्मच में लगभग 40 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। ध्यान दें कि बताए गए सभी खानों में विटामिन सी की मात्रा कच्चे खाद्य पदार्थों पर आधारित है। स्वस्थ रहने के लिए हर रोज़ खाने में विटामिन सी से भरपूर खाना लेना ज़रूरी है। खाने में से विटामिन सी को गंवाने से बचने के लिए बताई गई ज़रूरी बातों को याद रखें। अब यह ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
विटामिन सी से भरपूर कच्चे खाने को बनाने के तरीके के स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे विटामिन सी से भरपूर खाना बनाने के तरीके। विटामिन सी पानी में घुलने वाला विटामिन है। ये शरीर में होने वाले कई ज़रूरी कामों में बहुत अहम होता है। ये चोट को ठीक करने में
और स्वस्थ त्वचा बनाए रखने में काम आता है।
ये इन्फेक्शन और कई बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। विटामिन सी से शरीर की आयरन को सोखने की क्षमता भी बढ़ती है। विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी, थकान और रोग प्रतिरोधक शक्ति का कम हो जाना। इसीलिए रोज ज़रूरत के जितना विटामिन सी से भरपूर खाना खाना ज़रूरी होता है। विटामिन सी तकरीबन सभी फलों में और सब्जियों में होता है।
खट्टे फल और आंवला विटामिन सी से भरपूर होते हैं, पर पकाने से वो खत्म हो जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा फायदे के लिए विटामिन सी से भरपूर खाने को कच्चा ही खाना चाहिए। इस ट्यूटोरियल में मैं आपको विटामिन सी से भरपूर कच्चे खाने बनाना सिखाऊँगी। विटामिन सी से भरपूर पके हुए खाने को बनाने के तरीके अगले ट्यूटोरियल में सिखाऊँगी। तो पहला सीखेंगे अमरूद की चटनी। इसे बनाने के लिए चाहिए 50 ग्राम या आधा अमरूद, आधा कप या मुट्ठी भर धनिया के पत्ते, तीन हरी मिर्चें, एक चम्मच जीरा, आधा नींबू और नमक स्वाद अनुसार। सबसे पहले अमरूद को धोकर छोटा-छोटा काटें।
इन सभी को नींबू के रस के साथ मिक्सी में डालकर पीसें।
थोड़ा पानी मिलाकर मुलायम सा पेस्ट बनाएँ। अमरूद की चटनी तैयार है। इस चटनी के एक चौथाई कप में तकरीबन 110 मिलीग्राम विटामिन सी है। ये चटनी बाकी विटामिन सी से भरपूर फलों से भी बना सकते हैं, जैसे कि आंवला, कच्चा आम, करौंदा, कच्चा पपीता वगैरह। दूसरा सीखेंगे कच्चे आम और मूंगफली का सलाद। इसके लिए चाहिए 50 ग्राम या एक छोटा कच्चा आम, एक आंवला, एक टमाटर, एक चौथाई कप या मुट्ठी भर भुनी मूंगफली, आधा कप या मुट्ठी भर धनिया के पत्ते, एक नींबू, एक हरी मिर्ची और नमक स्वाद अनुसार। चलिए बनाते हैं। कच्चे आम को धोकर छीलें और गुठली निकाल दें।
फिर कच्चे आम, आंवले और टमाटर को बारीक काटें।
एक बर्तन में तीनों कटी चीजें डालें। मूंगफली और हरी मिर्च भी डालें और नमक भी डालें। फिर एक नींबू निचोड़ें और अच्छे से मिलाएँ। कच्चे आम और मूंगफली का सलाद तैयार है। एक कटोरे सलाद में 77 मिलीग्राम विटामिन सी है।
अगला है छोटी या बारीक मेथी के पत्तों का सलाद।
इसके लिए चाहिए
75 ग्राम या तीन से चार गुच्छियाँ छोटी या बारीक मेथी के पत्ते।
एक बड़ा चम्मच ताज़ा नारियल, एक बड़ा चम्मच बारीक मूंग दाल, आधा टमाटर, एक हरी मिर्ची आधा नींबू और नमक स्वाद अनुसार। शुरू करते हैं। पहले बारीक मूंग दाल को रात भर भिगो लें।
छोटी या बारीक मेथी के पत्तों की जड़ें एक इंच तक काटकर फेंक दें।
फिर पत्तों को अच्छे से धोएँ और एक साफ कपड़े पर रखें। इससे पत्तों का पूरा पानी कपड़ा सोख लेगा। अब पत्तों को काटें और बर्तन में डालें। कटा टमाटर और हरी मिर्च भी डालें। फिर कटा नारियल और भीगी हुई बारीक मूंग भी डालें। नमक और नींबू का रस भी डाल दें।
ओखली में डालकर थोड़ा कूट लें। छोटी मेथी के पत्तों का सलाद तैयार है।
सलाद भरे इस कटोरे में 70 मिलीग्राम विटामिन सी है। अगला सीखेंगे आंवले का अचार। इसे बनाने के लिए चाहिए एक आंवला, दो से तीन हरी मिर्ची, आधा कप या मुट्ठी भर धुले हुए धनिया के पत्ते, एक से दो कलियाँ लहसुन की और नमक स्वाद अनुसार। चलिए शुरू करते हैं। आंवले का बीज निकालकर आंवले को काट लें। हरी मिर्च और धनिया के पत्ते भी काटें, फिर नमक डालें।
ओखली में सब कुछ डाल दें और हल्का सा कूट लें।
आंवले का अचार तैयार है। इसे एक से दो बार अपने खाने के साथ खाएँ। इस अचार के दो बड़े चम्मच में है 88 मिलीग्राम विटामिन सी। अब आखिरी सीखेंगे पत्ता गोभी का सलाद। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 100 ग्राम या एक चौथाई पत्ता गोभी, आधा टमाटर, आधा कप या मुट्ठी भर धुले हुए धनिया के पत्ते, एक हरी मिर्ची, एक नींबू, एक बड़ा चम्मच भुनी और कुटी हुई मूंगफली, आधा चम्मच आमचूर और नमक स्वाद अनुसार। पत्ता गोभी को बारीक बारीक काट लें। टमाटर को भी काटें। कटी पत्ता गोभी, टमाटर, धनिया के पत्ते और हरी मिर्च को एक बर्तन में डालें। फिर भुनी और कुटी हुई मूंगफली भी डालें। अब नमक और आमचूर भी डाल दें। फिर सब कुछ अच्छे से मिलाएँ और ऊपर से नींबू निचोड़ें। पत्ता गोभी का सलाद तैयार है। एक कटोरे सलाद में है 60 मिलीग्राम विटामिन सी। इस ट्यूटोरियल में सिखाए गए सभी खानों में विटामिन सी भरपूर है। अच्छी सेहत के लिए रोज विटामिन सी से भरपूर खाना खाएँ। अब ये ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।